नमस्कार, आप सभी का Filmy Vrittant पर स्वागत है। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे साल उन्नीस सौ चौरासी में आई शानदार फिल्म John Jani Janardhan से संबंधित ढेर सारे unknown facts, budget, box office collection और इस फिल्म के कलाकारों के बारे में। तो आप लोगों से हाथ जोड़ के निवेदन है कि कृपया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन और दबा दें और इस वीडियो के अंत तक बने रहें। John Jani Janardhan एक एक्शन, कॉमेडी, ड्रामा और रोमांस से भरपूर फिल्म है जिसे रिलीज किया गया था छब्बीस अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी को। इस फिल्म में रजनीकांत ने तिहरी भूमिका निभाई है, जिसमें जॉन पिता के रूप में और जॉनी और जनार्दन दो बेटों के रूप में दिखाई दिए हैं। इस फिल्म में अपने अभिनय का जलवा बिखेरा था Rajnikant Rati Agnihotri, कादर खान, लीना दास, poonam dhillon, दुलारी, बिहारी, चंद्रशेखर, उत्पल दत्त इत्यादि। इस फिल्म को डायरेक्ट किया था तेलुगु और बॉलीवुड के जाने माने डायरेक्टर, राइटर और प्रोड्यूसर टी रामाराव ने, जिन्होंने अपने करियर की शुरुआत तेलुगु फिल्मों से किया था और फिर उन्हीं फिल्मों को हिंदी में रीमेक किया। टी रामाराव ने साल उन्नीस सौ नवासी में आई लोक पर लोक, साल उन्नीस सौ तिरासी में आई अंधा कानून, साल उन्नीस सौ चौरासी में आई मांग भरो सजना, साल उन्नीस सौ सत्तासी में आई वतन के रखवाले, साल उन्नीस सौ नब्बे में आई मुकद्दर का बादशाह, साल उन्नीस सौ पंचानवे में आई हथकड़ी, साल उन्नीस सौ छियानवे में आई जंग, साल दो हज़ार में आई बुलंदी और बेटी नंबर वन जैसी बेहतरीन फिल्मों को डायरेक्ट कर चुके हैं। इस फिल्म को प्रोड्यूस किया था ए पी राव ने, संगीत दिया था लक्ष्मीकांत प्यारेलाल ने, लिरिक्स लिखे थे आनंद बख्शी ने। इस फिल्म के म्यूजिक एल्बम में कुल छह गाने रखे गए थे, जिनको अपनी मखमली आवाज़ से सजाया था शैलेंद्र सिंह, एस पी बाला सुब्रमण्यम, सुरेश वाडेकर, कविता कृष्णमूर्ति और एस जानकी ने। इन गानों के बोल थे तू मेरी जान है, चट मंगनी और पट शादी, लवंडिया सत्रह साल की, स्वामी जी स्वामी जी, अरे नौजवान इस जवानी और जब तक है जी जी भर के पी इत्यादि। इस फिल्म के गाने ज़्यादा प्रसिद्ध तो नहीं हुए थे, लेकिन उस वक्त लोगों के द्वारा बेहद पसंद किए गए थे। आइए अब बात कर लेते हैं इस फिल्म की budget और बॉक्स ऑफिस परफॉर्मेंस के बारे में। इस फिल्म का budget था एक करोड़ पचास लाख रुपए और इस फिल्म ने भारत में कुल कमाई की थी दो करोड़ पचहत्तर लाख रुपए की, वहीं वर्ल्ड वाइड कमाई की थी पाँच करोड़ रुपए की और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। एक घंटे चौवालीस मिनट लेंथ की इस फिल्म को I am D B पर दस में से छः दशमलव पाँच रेटिंग मिली हुई है। आइए अब जानते हैं इस फिल्म से संबंधित ढेर सारे unknown facts के बारे में। फैक्ट नंबर एक, John Jani Janardhan साल उन्नीस सौ चौरासी में कमाई करने के मामले में किस नंबर पर थी यह तो पता नहीं चल सका, लेकिन साल उन्नीस सौ चौरासी में सबसे ज़्यादा कमाई करने के मामले में पहले नंबर पर थी जितेंद्र और श्रीदेवी की tohfa, दूसरे नंबर पर थी राजेश खन्ना, शत्रुघ्न सिन्हा और जितेंद्र की मकसद और तीसरे नंबर पर थी अमिताभ बच्चन और जया प्रदा की sharaabi. फैक्ट नंबर दो, John Jani Janardhan साल उन्नीस सौ बयासी में आई तमिल फिल्म मुंद्रू मुगम की रीमेक है, जिसमें रजनीकांत ने ही अभिनय किया था और John Jani Janardhan के डायरेक्टर टी रामाराव ने डायरेक्ट किया था। मुंद्रू मुगम बॉक्स ऑफिस पर सौ दिन पूरे किए थे और सुपर हिट फिल्म साबित हुई थी। फैक्ट नंबर तीन, इस फिल्म का शीर्षक साल उन्नीस सौ इक्यासी में आई अमिताभ बच्चन की फिल्म नसीब के एक गाने John Jani Janardhan से लिया गया था। बता दें कि इससे पहले साल उन्नीस सौ इक्यासी में आई दोस्ताना और नसीब की सफलता के बाद निर्माता यश जौहर ने निर्देशक के रूप में मनमोहन देसाई के साथ John Jani Janardhan film को बहुत धूमधाम से लॉन्च किया था, जिसमें अमिताभ बच्चन, मिथुन चक्रवर्ती और कमल हासन अभिनय करने वाले थे। और इस फिल्म का शीर्षक मनमोहन देसाई द्वारा डायरेक्ट की गई फिल्म नसीब के एक गाने से लिया गया था, लेकिन इस फिल्म को बिना किसी कारण के बंद कर दिया गया, जिसके बाद साल उन्नीस सौ चौरासी में निर्देशक टी रामाराव ने रजनीकांत के साथ इसी शीर्षक से फिल्म का निर्माण किया था। फैक्ट नंबर चार, John Jani Janardhan film के director T Ramarao female lead role के लिए पूनम ढिल्लों से संपर्क किया, लेकिन पूनम ढिल्लों अधिक फीस की मांग कर रही थीं, जिसके बाद रामाराव ने मुनमुन सेन को साइन किया, लेकिन मुनमुन सेन भी कुछ समस्याओं की वजह से फिल्म से बाहर हो गईं। रामाराव फिर पूनम ढिल्लों से संपर्क किया और उनके द्वारा मांगी गई पूरी फीस दिया, लेकिन रामाराव ने कहा कि अब उन्हें इस फिल्म में मुख्य अभिनेत्री की नहीं बल्कि अतिथि की भूमिका निभानी है। मुख्य अभिनेत्री की भूमिका rati agnihotri निभाएंगी। पूनम ढिल्लों सहमत हो गईं क्योंकि उन्हें टी रामाराव ने उनकी पूरी बाजार कीमत चुका रहे थे। फैक्ट नंबर पाँच, प्रसिद्ध अभिनेता उत्पल दत्त ने इस फिल्म में बृजमोहन गुप्ता का महत्वपूर्ण किरदार निभाया है, लेकिन इस फिल्म में उनकी असली आवाज़ नहीं है, बल्कि उनकी आवाज़ को डब आर्टिस्ट के द्वारा डब किया गया है। फैक्ट नंबर छः, इस फिल्म के गीत स्वामी जी स्वामी जी और जब तक है जान गीत में लाड परमार के इंटरनेशनल सॉन्ग डम डम से नमूना लिया गया था। मित्रों, आप लोगों को यह जानकारी कैसी लगी comment सेक्शन में ज़रूर बताएं। कृपया वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद। जय हिंद।